अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? आज मैं आपको अपने घर का टूर करवाता हूँ। काफ़ी अर्सा हुआ कोई वीडियो अपलोड नहीं की थी क्योंकि मैं accommodation चेंज कर रहा था, तो इस वजह से थोड़ा सा डिस्टर्ब था। तो आज आप आज आपको अपनी नई accommodation दिखाता हूँ और साथ में Rent और सब कुछ बताता हूँ मेरे साथ।
हमारे घर में तीन ही कमरे हैं। मेन गेट से एंटर होते ही लेफ़्ट साइड पर जो कमरा आता है वो है अवैस भाई और रहमान भाई का, जहाँ पर ये दोनों निकम्मे रहते हैं। उसके बाद जैसे ही एक कदम आगे जाए तो स्टेयर्स ऊपर चढ़ी है, जहाँ पर मेरा रूम है और एक दो भाई और है उनका रूम है। अच्छा, फिर बारी आती है लाउंज की, जिसे सिटिंग रूम कहा जाता है। यहाँ दो भाई मज़ीद रहते हैं, उन्होंने अपना बेड लगाया हुआ है आर्जी तौर पे, जो यहाँ पर रहते हैं। सिटिंग रूम के साथ अटैच ही घर का सबसे इम्पोर्टेंट हिस्सा यानी किचन है, जहाँ आपका भाई पी के पी के खाने बनाता है। वॉशिंग मशीन भी किचन में ही लगा है, जहाँ पर हम लोग कपड़े धोते हैं। इसके अलावा ये पूरा घर नया बना है तो इस वजह से किचन भी बिल्कुल टिप टॉप है, हर एक चीज़ बिल्कुल फिट है। अच्छा, आ जाइए अब चलते हैं ऊपर, जहाँ मैं आप लोगों को अपना कमरा दिखाता हूँ। सीढ़ियों से चढ़ते ही लेफ़्ट साइड पर जो सबसे पहला रूम आता है वहाँ पर दो भाई रहते हैं, एक है मर्दान का, एक है सवाद का, जो कि यहाँ आकर मेरी उनसे मुलाकात हुई है। उसके बाद बारी आती है बाथरूम की, जो कि साफ़ सुथरा सा है और बाथ टब भी लगा है, तो ये सबसे अच्छी चीज़ है इसमें। चले अब चलते हैं मेरे रूम में, जो शुरू होते ही ख़त्म हो जाता है। इसे बॉक्स रूम कहा जाता है। यहाँ पर जो भी सिंगल बंदे रहते हैं तो वो उनके लिए बॉक्स रूम टाइप बने होते हैं, तो वो मतलब उनके लिए इनफ होता है, दो बंदे यहाँ पर नहीं रह सकते। चूँकि मेरा रूम ऊपर है तो यहाँ से बाहर का व्यू बड़ा प्यारा नज़र आता है। यहाँ से आप बारिश बिल्कुल सुकून के साथ इंजॉय कर सकते हैं। अच्छा, ये तो था मेरे घर का टूर। अब मैं आपको Rent बताता हूँ। हम इन दो रूम को, बॉक्स रूम और बड़े रूम को मिला के एट फिफ्टी पाउंड देते हैं, जिसमें फाइव ट्वेंटी फाइव उस बड़े वाले रूम के हैं, थ्री ट्वेंटी फाइव बॉक्स रूम के हैं। uk में Rent लोकेशन के हिसाब से होता है। हम चूँकि पाकिस्तानी कम्युनिटी के बीच में रहते हैं तो यहाँ पर Rent ज़्यादा है। अदरवाइज़ आप अगर इससे थोड़ा सा बाहर जाएंगे तो आपको सस्ते कमरे मिलेंगे, लेकिन वहाँ पर मसला ये होता है कि वहाँ पर फैसिलिटीज़ कम होती है। तो फिर ये आप पर डिपेंड करता है कि आप जहाँ पर कंफर्टेबल फील करते हैं तो आप वहाँ पर रह सकते हैं, जहाँ के Rent आपको वर्थ करता है तो आप वहाँ पर रह सकते हैं। तो बस यही था मेरे घर का टूर। बाकी मिलते हैं इंशाअल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त है। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह पामान।